मुरदबाद पहुंचे पिड़ेश सरकार में कानून राज्य मंत्री बिड़ेश पाठंग ने अकले श्यादब पर हमला बोलते वे कहा कि उनकी पिड़ेश और देश के प्रती उनकी मानसिक्ता कैसी है ये इस ब्यान से इस्पस्ट हो गई है जब पूरी दुनिया में हाहा का मच्छा हुआ है जिसमें भारत ने अग्रिणी भूमी का निखभाई है कि कोरोना वैक्सिन का प्रडेक्शन देश में हो और सबसे पहले भारत के लोगों को मिले उत्तापे देश के लोगों को मिले और अखले श्यादब के बयान की निंदब पूरी दुनिया में हो रही है योगी के मंतरी अख्रेश यादफ के उस बयान का जवाब दे रहे थे जिसमें उन्होंने कोरोना वैक्सिन ना लगवाने के बात कही थी कानूर राजय मंतरी आज एक दिन के प्रवास पर मुरादबाद पहुचे हैं उन्होंने सबसे पहले स्वतंतरता संग्राम सेनानी भवन में आयोजीत एक कारकरम में बतोर हिस्सा लिया इसी दोरान उन्होंने मीडिया से बात करते हुए गाजय बात के मुराद नगार में हुए हासे में मरे 25 लोगों की मौत पर समवेदना व्यक्त करते हुए कहा कि मुख्यमंतरी योगी ने आरोपियों के खिलाफ कड़ी कारिवाई के आदेश दिये हैं और कुछ गिरफ्तारिया भी हो गई है वही पिछले कई दिनों से मुराद बाद के चर्चित स्वेटर गोटाले पर कहा कि पूरे मामले का संग्यान लेकर गहनता से जांच कराई जाएगी उनसे जब हाई कोट बेंच पर सवाल किया गया पहले तो वह कुछ भी बोलने से बसते रहे लेकिन उनोंने इस विशेप पर बाद में चर्चा करने की बात कही दरसल पश्चमी उत्तरपदेश के एक दरजन से अधिक जनपदों के अधिवक्ते पिसले दो दशक से भी जादा समय से पश्चमी उत्तरपदेश के किसी शहर में बनाया जाने के मांग करते आ रहे हैं संबंदित लोगों पर अपनाया दर्च कराई गए जो पीड़ी में उनके साथ पूरी सरकार करी हम किसी भी लापरवाह दिखारी को कर्विदारी को बक्सेंगे नहीं जिन लोगों की लापरवाही से जटना होई है उन पर हमने आपर आधिक को करपा दर्च किया है और हुआ है उसको ले के चाहने चल्ला अबिदर पेख़ारी करेंगे तुरक पहुचे हैं मैं लगता पांच मेंट भी नहीं हुआ है इतने पाहितर आइटा से कह स्थार भाइएगोपних शेकल आइगाइगे और सफ्रॉट đेखान को इसका ज κάνे पहल雄 हो है बांटीय अग्लेश यादो जी की मानसिंग्ता प्रदी उत्तर प्रदेश के है इस बश्ट हो गई है यहां पूरी दुनिया में हाखाकार मचार हुआ है भारत ने इसमें अगडर्डिव गूं का निवाईा है कि वैक्सीन का प्रोडक्शन भारत के हो और पहले से पहले भारत के लोगों को मिले उत्तर प्रदेश के लोगों को मिले और पूरी दुन्या में इसकी दिन्दा हो रही है मैं समस्का हूं कि उत्तर प्रदेश की लोग समय आने पर इसका जरूर जबाब देए